तो दुस्तों शुर्य हम बात कने वाले happiest minds and technologies limited company के बारे में और happiest minds के अंदर आज में यहाँ पर जो है वो almost 1% के around की यहाँ पर जो है वो अच्छी खासी यहाँ पर गिरावट और उसी के साथ counter के अंदर आज में यहाँ पर जो है वो एक flat performance और उसी के साथ यहाँ पर जो है वो अभी फिलल के लिए as such कोई major momentum देखने को नहीं मिल रहा येस बट एक चीज़ अच्छी है कि यहाँ पर आज even though market 2% तक blade कर गया है happiest minds के अंदर comparatively हमें उतनी जादा कोई गिरावट देखने को नहीं मिले counter ने अपने आपको यहाँ पर जो है वो अच्छी तरीके से संभाल ल है कि क्या यहाँ पर happiest mind पहले resistance को break करेगा या फिर पहले जो है वो support की दज्या उड़ेगी अगर मालो support break हो गया तो शायद से again counter हमें नए all time low तक भी यहाँ पर further गिरता हुआ देखने को मिलेगा